नमस्कार, आप देखें Anb News और मैं हूं आपके साथ प्रियव्रत दीक्षित। स्वागत है आपका स्वर्णिम MADHYAPARDESH CHATTISGARH के इस खास बुलेटिन। तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश के नागरिकों को विश्व हिंदी दिवस की बधाई दी है और मुख्यमंत्री ने कहा कि हिंदी भाषा से पूरी दुनिया में हमारी संस्कृति, विकास और पहचान कायम होती है, इसलिए हम सबका दायित्व है कि अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी का सम्मान बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करें। तो वहीं सीएम बघेल ने कहा कि बच्चों को राष्ट्रभाषा के गौरव की कहानियां और संस्मरण बताएं और हिंदी के प्रति रुचि विकसित करें। साथ ही हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसारित और प्रचारित करें, जिससे हिंदी की अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पहचान बन सके। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट कर प्रदेशवासियों को हिंदी दिवस की बधाई दी है। साथ ही आपको बता दें कि आज विश्व हिंदी दिवस है, जिसको लेकर आपको बता दें कि सीएम भूपेश बघेल ने कहा कि हिंदी भाषा से पूरी दुनिया में हमारी संस्कृति, विकास और, और पहचान कायम होती है, इसलिए हम सबका दायित्व है कि हम अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी का सम्मान बढ़ाने के लिए हर संभव प्रयास करें। और साथ ही सीएम बघेल ने कहा कि बच्चों को राष्ट्रभाषा के गौरव की कहानियां और संस्मरण बताएं और हिंदी के प्रति रुचि विकसित करें। तो वहीं प्रदेश की बात कर ली जाए तो संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है और आपको बता दें कि प्रदेश में रविवार को इकतीस हजार इकहत्तर लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया, जिसमें से आपको बता दें कि दो हजार पाँच सौ दो लोग संक्रमित मिले हैं। वहीं प्रदेश में आज दो लोगों की मौत कोरोना की वजह से हुई है। पहली मौत जांजगीर चांपा और दूसरी मौत बस्तर में हुई है। तो वहीं आपको बता दें कि प्रदेश में आज पॉजिटिविटी दर आठ दशमलव शून्य पाँच फीसदी है और प्रदेश के कुछ प्रमुख जिलों की बात की जाए तो यहाँ कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और रायगढ़ जैसे शहरों में तो कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। तो वहीं छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए मंत्रालय और सरकारी दफ्तरों में अब एक तिहाई कर्मचारियों की उपस्थिति ही रहेगी और दफ्तरों में रोस्टर बनाकर अधिकारियों और कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई जाएगी। वहीं सब डिवीजन अधिकारी और उससे वरिष्ठ अधिकारियों की उपस्थिति पूरी रहेगी। वहीं जांजगीर में सक्ती थाने में सात पुलिसकर्मी पॉजिटिव मिले हैं और वहीं प्रदेश में कोरोना संक्रमण बेकाबू हो चुका है। इससे कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के होने के पूरे आसार बताए जा रहे हैं। आधिकारिक पुष्टि के लिए रायगढ़ नवोदय विद्यालय और आई I T Bhilai जैसे कलेक्टरों से जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए नमूनों की रिपोर्ट का इंतजार है। विशेषज्ञों का कहना है कि अभी तक यह वायरस कम खतरनाक दिख रहा है। ऐसे में अधिकतर संक्रमितों को बिना लक्षण वाले या केवल बुखार या बदन दर्द की शिकायत आ रही है। छियानवे सत्तानवे मरीज होम आइसोलेशन में ठीक हो रहे हैं। तो आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में लगातार कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिसको लेकर भूपेश बघेल ने चिंता व्यक्त की है। तो वहीं आपको बता दें कि एक नया फैसला लिया गया है, जिसमें मंत्रालय और सरकारी दफ्तरों में अब एक तिहाई कर्मचारियों की उपस्थिति होगी। रोस्टर बनाकर अधिकारियों और कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई जाएगी। वहीं सब डिवीजन अधिकारी और उससे वरिष्ठ अधिकारियों की उपस्थिति पूरी रहेगी। वहीं जांजगीर की बात की कर ली जाए तो सक्ती थाने में सात पुलिसकर्मी पॉजिटिव मिले हैं। और उसके बाद अब प्रदेश की बात की जाए तो प्रदेश में कोरोना संक्रमण बेकाबू हो चुका है, क्योंकि जिस तरीके से आंकड़े लगातार सामने आ रहे हैं ये सच में चौंकाने वाले आंकड़े हैं और कहीं ना कहीं तीसरी लहर को लेकर इसका अंदेशा भी लगाया जा रहा है। तो छत्तीसगढ़ सरकार एक बार फिर से अलर्ट मोड पर है कोरोना को लेकर। तो MADHYAPARDESH के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल की सिविल डिस्पेंसरी में वैक्सीनेशन सेंटर का जायजा लिया है और जहां देश में फ्रंटलाइन वर्कर्स और साठ साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए प्रिकॉशन डोज वैक्सीनेशन अभियान शुरू हुआ है। इस दौरान सीएम का कहना है कि कोरोना के प्रचार को लेकर MADHYAPARDESH पूरी तरीके से अलर्ट है और प्रचार के जरिए लोगों को घरों में रहने के लिए कहा जा रहा है। तो वहीं कोरोना के प्रहार को MADHYAPARDESH इसलिए झेल पा रहा है क्योंकि हमने वैक्सीनेशन का काम बहुत अच्छा किया है। सीएम ने और क्या कुछ कहा, सुनवाते हैं।
काम में लगे हुए हर भाई और बहन को मैं धन्यवाद देता हूं कि हमारा फर्स्ट डोज, पहला डोज छियानवे दशमलव एक छह प्रतिशत लोगों को लग चुका है, छियानवे पॉइंट एक छह परसेंट। अभी ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट इसलिए है कि तीन चार परसेंट लोग तो हमारे प्रदेश में नहीं है, कोई बाहर काम के लिए गया है तो उनका वहां वैक्सीनेशन हो गया होगा। तो मैं ये मानता हूं लगभग पहला डोज हम लगभग लगभग अपवाद छोड़ के सभी पात्र बहनों भाइयों को लगा चुके हैं। मुझे ये कहते हुए भी गर्व है और मैं जनता को भी बहुत धन्यवाद देता हूं, स्वयंसेवी संगठनों को धन्यवाद देता हूं, हमारे प्रशासन को, फ्रंटलाइन वर्कर्स को, हेल्थ वर्कर्स को, कि हम दूसरा डोज भी बानवे परसेंट लगा चुके हैं। ये बानवे परसेंट इसलिए हुआ कि कुछ का जो समय पूरा होना चाहिए अट्ठाईस दिन का, वो पूरा नहीं होता फर्स्ट डोज के बाद, तो उनको अट्ठाईस दिन के बाद ही लगता है। उसको भी हम लगातार लगाते चले जा रहे हैं। और एक बात और मैं प्रसन्नता के साथ और आनंद के साथ कह रहा हूं कि हमारे बच्चों को जो वैक्सीनेशन शुरू हुआ, पंद्रह से लेकर अठारह साल के बेटा बेटियों को, वो भी छियालीस पॉइंट तीन आठ परसेंट, छियालीस दशमलव तीन आठ परसेंट बेटा बेटियों को।
वैक्सीनेशन को लेकर लगातार शिवराज सरकार अलर्ट नजर आ रही है। तो वहीं देश में कोरोना का खतरा जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और इसी को लेकर शिवराज सरकार अलर्ट नजर आ रही है। तो वहीं आपको बता दें कि तीसरी लहर के मामलों के ज़बरदस्त बढ़ोतरी भी देखने को मिल रही है। ऐसे में अब बूस्टर डोज या प्रिकॉशन डोज देने की तैयारी कर ली गई है। साथ ही हेल्थ केयर वर्कर्स और साठ प्लस लोगों को वैक्सीन की तीसरी डोज लगाई जा रही है। तो वहीं सीएम शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट कर पीएम मोदी को धन्यवाद किया है। उन्होंने लिखा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर्स और साठ प्लस उम्र के लोगों को वैक्सीन देने का अभियान आज से देश भर में शुरू हो गया है और आप सभी पात्र भाई बहनों से आग्रह है कि यह डोज लगवाकर स्वस्थ भारत के निर्माण में योगदान दें। तो खबर MADHYAPARDESH के इंदौर से है, जहां पर आपको बता दें कि पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने एक बड़ा हमला किया है। आपको बता दें कि एक बार फिर से आर एस एस पर बड़ा बयान दिया है। दिग्विजय सिंह ने कहा कि संघ आतंकवाद की ट्रेनिंग देता है, संघ बम बनाने की ट्रेनिंग देता है। पूर्व सीएम ने संघ को नफरत की विचारधाराओं वाला संगठन कहा है। तो वहीं दिग्विजय सिंह ने संघ को दीमक की तरह बताया है। दिग्विजय सिंह ने संघ के नेताओं को चुनौती भी दी है कि वो मेरे साथ आकर सार्वजनिक मंच पर बहस करें। कांग्रेस नेता ने कहा कि हिंदू धर्म को कोई भी खतरा नहीं है, तो वहीं मुसलमान देश में कभी बहुसंख्यक नहीं बन पाएंगे। साथ ही कहा कि इसका मेरे पास प्रमाण है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि संघ में महिलाओं की कोई इज्जत नहीं है।
बात यही है कि आप ऐसे संगठन से लड़ रहे हैं जो ऊपर नहीं दिखता, लेकिन नीचे जिस तरह से दीमक लगती है किसी घर में या किसी वस्तु में, उस तरह से काम करता है। मैं जब ये कहूंगा तो सबसे ज्यादा गालियां मैं खाऊंगा, क्योंकि आर एस एस से मैं की मैंने तुलना दीमक के साथ कर दी। ये विचारधारा की बात है।
आर एस एस के लोग मुझसे बहस करें, तुम्हारा संगठन है कहां, तुम्हारा अस्तित्व कहां है, रजिस्टर्ड संस्था कहां है? ये केवल गुपचुप तरीके से काम करते हैं, हर चीज छुपे छुपे काम करेंगे, खुलेआम कोई काम नहीं करेंगे, गुप्त रूप से बात करेंगे, कानाफूसी करेंगे, गलत भावना फैलाएंगे। और मैं इस बात को पूछना चाहता हूं कि कभी आर एस एस ने कभी संगठन के रूप में कहीं धरना दिया, कोई आंदोलन किया, कहीं किसी आम जनता या किसान और मजदूर की लड़ाई कहीं लड़ी? कभी नहीं लड़ेंगे, कभी ऊपर से नहीं आएंगे, वो हमेशा आपके घर में आएंगे। अरे भाई साहब।
तो वहीं मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कोविड के बढ़ते मामलों की जानकारी देते हुए कहा कि हमारी तैयारी पूरी है, पर्याप्त मात्रा में दवा और अन्य संसाधन उपलब्ध हैं। सुनवाते हैं आपको।
मध्य प्रदेश के अंदर कोरोना के दो हज़ार तीन सौ सत्रह नए प्रकरण, नए केस आए हैं, जबकि ठीक होकर अपने घरों की ओर जाने वाले चार सौ दस लोग हैं। संक्रमण दर वर्तमान में तीन पॉइंट चार प्रतिशत हमारी संपूर्ण मध्य प्रदेश की है, जबकि रिकवरी दर हमारी संतानवे पॉइंट तीन सात बनी हुई है। कोई भी आज काल कवलित होने का या दुखद समाचार मौत का नहीं है। हमने पूरे प्रदेश में आठ हज़ार छः सौ अड़सठ एक्टिव केस हैं, जबकि कल हमने सैंपल अड़सठ हज़ार एक सौ चौंसठ संपूर्ण मध्य प्रदेश के लिए हुए हैं। प्रदेश के अंदर इस तीसरी वेव जो आहट है, दस्तक है, उसकी संपूर्ण तैयारी मध्य प्रदेश की सरकार ने की हुई है। पर्याप्त मात्रा पर हमारे पास में दवा, ऑक्सीजन, आई सी you, bed पर्याप्त मात्रा। सभी से आग्रह है कोविड गाइडलाइन के पालन के साथ में उस प्रिकॉशन डोज जो एक सीमा और आयु सीमा उसमें बताई गई है उसके हिसाब से ले। सभी आमजन से हाथ जोड़ के प्रार्थना है, विनम्र आग्रह है कि भीड़ भाड़ वाली जगह से बचें। इस कोरोना की रफ्तार फर्स्ट और सेकंड वेव से ज़्यादा तेज है। देश के अंदर लाखों में हमारी संख्या पहुंच गई है। हम हमारी कोशिश है कि मध्य प्रदेश में ये पांव न पसार पाए। और इसमें देखो, हम पहले मनमोहन सिंह जी को जैसे रिमोट से इन्होंने चलाया, कमोबेश वही स्थिति इन्होंने पंजाब की कर दी है, जो इस बात का द्योतक है।
एक संवैधानिक पद पर बैठा हुआ व्यक्ति रिपोर्ट कर रहे हैं प्रधानमंत्री जैसे व्यक्ति की, इससे ये बात समझ में आ जाती है कि क्या स्थिति है और किस तरह से कांग्रेस सरकारों को रिमोट पर चलाती है, चाहे वो राजस्थान की हो चाहे छत्तीसगढ़ की, जैसे हम देख रहे हैं हालत वही कमोबेश।
तो वहीं MADHYAPARDESH के कृषि मंत्री कमल पटेल ने ट्वीट कर किसानों की बर्बाद हुई फसल पर दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि प्रदेश में बेमौसम बरसात लगातार जारी है और कल रात भी प्रदेश के कई जिलों में ओलावृष्टि से फसलों में नुकसान हुआ है। उन्होंने आगे लिखा कि कई जगह खेतों में फसलें पूरी तरीके से चौपट हैं। तो वहीं उन्होंने कहा कि हमने प्रदेश के सभी कलेक्टरों को निर्देशित किया है कि पीएम फसल बीमा योजना के तहत अधिसूचना जारी कर तत्काल सर्वे करवाएं और पीड़ितों को मुआवजा दें। तो वहीं छत्तीसगढ़ में कोरोना से बचाव के लिए अठारह वर्ष से अधिक के पैंसठ फीसदी आबादी को दोनों टीके लगाए जा चुके हैं और वहीं अभी तक अट्ठानवे फीसदी लोगों को पहला टीका लग चुका है। जानकारी के मुताबिक प्रदेश में पंद्रह से अठारह वर्ष के किशोरों का भी टीकाकरण तेजी से किया जा रहा है, जिसको लेकर अभी तक छियालीस फीसदी किशोरों का वैक्सीनेशन का पहला टीका लग चुका है। तो वहीं आपको बता दें कि प्रदेश में पहली और दूसरी दोनों खुराकों को मिलाकर अब तक कुल तीन करोड़ छब्बीस लाख इक्यानवे हजार छत्तीस टीके लगाए जा चुके हैं। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में कोरोना के आंकड़े जिस तरीके से सामने आ रहे हैं, उसी को लेकर सरकार पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर नजर आ रही है। आपको बता दें कि अठारह वर्ष से अधिक की पैंसठ फीसदी आबादी को दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। वहीं अभी तक अट्ठानवे फीसदी लोगों को पहला टीका लग चुका है। साथ ही आपको बता दें कि पंद्रह से अठारह वर्ष के किशोरों का भी टीकाकरण तेजी से किया जा रहा है। तो चलिए रुक कर लेते हैं अब खबरों की ओर, जहां पर आपको बता दें कि आमतौर पर एम्बुलेंस सेवाएं घायल इंसानों को अस्पताल पहुंचाने के लिए होती हैं, लेकिन अंबिकापुर शहर में पहली बार बेजुबान जानवरों को एम्बुलेंस अब अस्पतालों तक ले जाएगी। यह शुभ कार्य मास्क मैन के नाम से पहचाने जाने वाले अजय अग्रवाल की माता शांति देवी ने गौसेवा के लिए गौसेवा मंडल की एम्बुलेंस सौंप कर किया है। छत्तीसगढ़ में समता पहली बार ऐसा हुआ है जिसमें बीमारों के लिए एम्बुलेंस उपलब्ध कराई गई है। तो वहीं इस काम की चारों तरफ प्रशंसा हो रही है।
तो वहीं MADHYAPARDESH के इंदौर में बुजुर्ग, फ्रंटलाइन वर्कर और स्वास्थ्य कर्मियों को आज से बूस्टर डोज लगाई जा रही है। और कोरोना के लगातार बढ़ते प्रकोप के बीच सोमवार को साठ साल से ज्यादा उम्र के बुजुर्ग, फ्रंटलाइन वर्कर और स्वास्थ्य कर्मियों को कोरोना टीके का बूस्टर डोज लगाने की शुरुआत आज से हो गई है। इंदौर में स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए सौ से ज्यादा टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं और साठ वर्ष से ज्यादा उम्र के वे लोग बूस्टर डोज लगवा सकेंगे जिन्हें दूसरा टीका लगाए उनतालीस सप्ताह से ज्यादा का समय हो गया है।
हमारे यहाँ जो रहेंगे वो हेल्थ वर्कर जो रहेंगे हमारे जितने सभी हैं, उसके अलावा हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स रहेंगे। इसके अलावा सिक्सटी प्लस के जो भी है कोमार्बिडिटी वाले, ये सारे लोग रहेंगे। तो अगर सभी को मिला के देखा जाए तो लगभग हमारे इकतीस हज़ार के आसपास हमारे हेल्थ वर्कर्स रहेंगे और इतना ही हमारा इक्कीस हज़ार के आसपास हमारे फ्रंट लाइन वर्कर रहेंगे और लगभग जो बयालीस हज़ार के आसपास जो है ये हमारे रहेंगे सिक्सटी प्लस और कोमार्बिडिटी वाले। जो कि कोमार्बिडिटी वाले पेशेंट हैं, अगर उनको बूस्टर डोज लगाना है, प्रिकॉशनरी डोज हमारा जो है ये अगर लगाना है तो इनको उनके डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हैं और ऑन the spot आके लगा सकते हैं ये लोग। तो टोटल हमारे पास लगभग नाइन्टी फाइव थाउजेंड के आसपास हमारे डोज है कि जिन्होंने जनवरी फरवरी में लगा चुके फर्स्ट डोज और फिर सेकंड डोज, और सेकंड डोज लगने के नाइन्टी सप्ताह के पश्चात।
तो खबर MADHYAPARDESH के उज्जैन से है, जहां पर आपको बता दें कि ओलावृष्टि से परेशान किसानों ने कलेक्ट्रेट कार्यालय के सामने प्रदर्शन किया है। साथ ही आपको बता दें कि दो दिन पहले प्रदेश के कई इलाकों में ओलावृष्टि से किसानों की फसलों को भारी नुकसान पहुंचा था। तो वहीं जिसको लेकर किसानों ने कलेक्टर कार्यालय पर पहुंचकर फसलों का सर्वे करवाकर मुआवजे की मांग की है। साथ ही किसानों ने कहा कि दो हज़ार बीस सोयाबीन की बीमा राशि देने की भी मांग की है।
असमय बारिश के साथ भयंकर ओलावृष्टि हुई थी, जिसमें लहसुन, प्याज, खासकर चने और गेहूं की फसलों को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया गया है। कुछ राजनीतिक दल के लोग जरूर क्षेत्र में गए थे, पर वो अपनी नेतागिरी और रोटी सेक कर लौट आए। प्रशासन द्वारा आज तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं की है। हमने कहा था कि आप तत्काल सर्वे करवाकर सीधे राहत राशि की घोषणा सरकार करे, पर आज तीन दिन हो गए हैं, अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इसी को लेकर आज हमने कलेक्टर कार्यालय का घेराव किया है। हमारी मांग है कि तत्काल राहत राशि किसानों को दी जाए और जो फसल बीमा है, फसल बीमा में जो कमियां हैं, लहसुन, प्याज और आलू का आज तक फसल बीमा बीमा की प्रीमियम नहीं कट रही और ना ही किसानों को क्लेम मिलता है। तो हमारी मांग है कि इन तीनों।
तो MADHYAPARDESH के जबलपुर में बरगी में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। बरगी के चोरई गांव में आदिवासी दंपत्ति जली हुई हालत में मिले हैं। तो वहीं आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक आदिवासी दंपत्ति सुमेरी लाल कुलस्ते और उसकी पत्नी खेत वाले मकान में सोते थे, जहां उन्होंने पशु भी पाल रखे थे। सुबह दोनों की जली हुई लाश मिली है, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच शुरू की है। पुलिस का कहना है कि प्रथम दृष्टि से हत्या के बाद लाश में आग लगाने की बात सामने आ रही। तो वहीं घटनास्थल पर पहुंचकर बरगी के कांग्रेस विधायक संजय यादव ने प्रदेश सरकार पर आदिवासियों की सुरक्षा के प्रति लापरवाही का आरोप लगाया है।
कि दो आदिवासी बुजुर्ग को जला दिया गया या जल गए, तो मैं तत्काल आया। निश्चित रूप से बड़ी बीभत्स घटना है, बड़ी निंदनीय घटना है। अब ये तो जांच का विषय है कि कारण क्या थे, लेकिन बहुत गंभीर मामला है। आज MADHYAPARDESH सरकार में, भाजपा की सरकार में आदिवासी सुरक्षित नहीं है। किस तरह से आदिवासियों को जिंदा जलाया जा रहा है तो जांच में आएगा, लेकिन इस शासन में जो आदिवासियों की तो बात करती है, लेकिन आप खुद देख लीजिए कि कितनी विकराल स्थिति है। ये बहुत बड़ी घटना है MADHYAPARDESH के लिए, आदिवासी समाज के लिए और हम सब के लिए कलंकित घटना है। ये घटना माने या दुर्घटना माने, ये तो जांच की बात है, लेकिन आज इस सरकार ने ये सिद्ध कर दिया है कि किस तरह से आदिवासी पीड़ित है गांव में।
तो वहीं MADHYAPARDESH के डिंडौरी BJP कार्यालय में पिछड़ा वर्ग प्रबुद्ध जनों की संगोष्ठी का आयोजन किया गया और इस दौरान जबलपुर के पूर्व महापौर और प्रदेश कार्य समिति के सदस्य प्रभात साहू ने संगोष्ठी को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश में पंचायत चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के व्यवधान उत्पन्न करने की वजह से पंचायत चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण से वंचित होना पड़ा, जबकि BJP की सरकार सदैव सबका साथ सबका विश्वास के तहत काम कर रही है।
उसकी प्रक्रिया भी शुरू हो गई, लेकिन कांग्रेस ने छलपूर्वक षड्यंत्रपूर्वक इस पूरे चुनाव को साजिश के तहत रोकने का काम किया। हाई कोर्ट में एक याचिका, सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगती है और सुप्रीम कोर्ट में ये एक प्रकार से देश की सर्वोच्च न्यायालय में भी झूठ झूठा एक हलफनामा दिया जाता है कि सत्ताईस प्रतिशत MADHYAPARDESH में जनसंख्या है, तो संभव नहीं था कि सत्ताईस प्रतिशत जनसंख्या है तो सत्ताईस प्रतिशत सौ प्रतिशत आरक्षण किसी भी समाज को नहीं दिया जाता। और एक बड़ा व्यवधान चुनाव में आया।
लेकिन वहीं भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश का नेतृत्व माननीय शिवराज जी के नेतृत्व में, माननीय बी डी शर्मा जी के नेतृत्व में हम इस।
तो वहीं मध्य प्रदेश के शिवपुरी में बीते दिनों बारिश और ओले गिरने से खेती को भारी नुकसान पहुंचा है, जिससे किसानों की पूरी फसल बर्बाद हो गई है। जिसके बाद कोलारस के ग्राम दिगोद में ओलावृष्टि का जायजा लेने जिला कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह और पूर्व विधायक महेंद्र सिंह पहुंचे, जहां कलेक्टर के सामने पीड़ित किसान रोने लगा और किसान ने रोते हुए कलेक्टर से कहा कि मेरी फसल पहले भी बाढ़ में नष्ट हो गई थी, जिसका मुआवजा उसे अभी तक नहीं मिला। तो छत्तीसगढ़ के कोंडागांव में बच्चों के विवाद पर पड़ोसी ने बुजुर्ग की हत्या कर दी और जानकारी के मुताबिक थाना विश्रामपुरी क्षेत्र में बच्चों के विवाद को लेकर एक पड़ोसी ने दूसरे पक्ष के बुजुर्ग पर जानलेवा हमला कर दिया, जिसके बाद बुजुर्ग का घर पर ही देसी इलाज कराया जा रहा था, जिसके बाद सोमवार को बुजुर्ग की मौत हो गई। हालांकि पुलिस ने पीड़ित पक्ष की शिकायत पर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
बच्चों के विवाद को लेकर उस जान से मारने की नीयत से बांस के डंडे से मारकर घायल कर दिया था, जिसकी मृत्यु आज पाँच बजे हो गई, जिसमें थाना में अपराध क्रमांक छः अब्लिक बाईस धारा तीन सौ दो कायम कर विवेचना में लिया गया।
तो खबर मध्य प्रदेश के भिंड से है, जहां एक नया अजूबा देखने को मिला है। अकोड़ा नगर परिषद के आक्रोशित किसानों ने नगर पंचायत के अंदर गायों को बंद कर दिया है। साथ ही नगर परिषद के बाहर खड़े होकर नगर परिषद का घेराव किया। साथ ही उन्होंने गौशाला को जल्द शुरू करने की मांग की, जिससे उन्होंने कहा कि हमारी फसलें बच सके। बीते एक साल पहले नगर परिषद में गौशाला बना दी गई थी, जिसका शिलान्यास कर शुरू नहीं किया गया, जिससे किसानों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो वहीं मध्य प्रदेश में तमाम सावधानियों के बावजूद कोरोना के मरीज लगातार बढ़ रहे हैं। इंदौर और भोपाल में के बाद ग्वालियर में भी केस काफ़ी बढ़ने लगे हैं। सात महीने बाद अब पूरे मध्य प्रदेश में दो हज़ार उनतालीस केस मिले हैं। एक दिन में इंदौर में सबसे ज़्यादा छह सौ इक्कीस और भोपाल में चार सौ चौरासी और ग्वालियर में दो सौ अस्सी संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं कुछ शहरों में अभी भी सैंपलिंग कम है। प्रदेश में कोरोना के छह हज़ार आठ सौ बयालीस केस मौजूद हैं, तो वहीं एक मरीज की मौत भी हुई है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार आपको बता दें कि एम पी के बावन में से बयालीस जिलों में कोरोना के मरीज मिलने लगे हैं।
तो वहीं MADHYAPARDESH के मंडला में बिछिया विधायक नारायण सिंह पट्टा के निर्देशन पर युवा कांग्रेस ने भीम डोंगरी में किसान साथियों से मुलाकात की। वहीं किसानों ने कांग्रेस विधायक को अपनी समस्याओं से अवगत कराया। बता दें कि धान खरीद को लेकर किसान लगातार परेशान हो रहे हैं और किसानों का कहना है कि भ्रष्टाचार हो रहा है। वहीं विधायक ने किसानों की समस्या सुन प्रदर्शन करने लगे और जिसके बाद उच्च अधिकारी पहुंचे और विधायक समेत किसानों को शांत कराया और कहा कि अगर किसी भी किसान के साथ अन्याय होगा तो प्रशासन भ्रष्टाचार करने वाले पर सख्त कार्रवाई करेगा। तो खबर MADHYAPARDESH के मंडला से है, जहां कल रात से हो रही बिन मौसम की बरसात ने जहां कान्हा नेशनल पार्क का माहौल खुशनुमा बना दिया है, तो वहीं भीषण सर्दी के चलते आपको बता दें कि कोहरे ने पूरे जंगल को अपने आगोश में ले लिया है। कान्हा नेशनल पार्क के पर्यटक उस समय चौंक गए जब भरे कोहरे के बीच बाघ का दीदार हुआ, तो जिसको देखते हुए पर्यटकों के चेहरे खुशी से खिल उठे। तो वहीं आपको बता दें कि इस समय कान्हा नेशनल पार्क का बाघों से गुलजार है। अभी हर दिन की सफारी में पर्यटकों को बाघ के दीदार हो ही जाते हैं। तो वहीं मंडला शहर में भी आज घने कोहरे का मौसम देखने को मिला, जिससे लोगों की सुबह की सैर में कमी देखने को मिली है। तो वहीं कांकेर में नक्सली बनकर घर में डकैती की कोशिश करने घुसे तीन फर्जी नक्सलियों को ग्रामीणों ने धर दबोचा और पुलिस ने पुलिस के हवाले कर दिया गया है। दो आरोपी भाग निकले और साथ ही कुड़ेकुरसे थाना क्षेत्र के गुर्दाटोला में बीती रात करीब दो बजे ग्रामीण चारूराम के घर पांच लोग जबरदस्ती घुस गए। उन्होंने खुद को नक्सली बताया और पैसों की मांग करने लगे। फर्जी नक्सली अपने साथ हथियार भी रखे थे। उनकी गतिविधियों को देखकर ग्रामीण परिवारों को शक हुआ और उन्हें हिम्मत करके उन्होंने विरोध दर्ज किया और जमकर उनकी पिटाई कर दी। तो स्वर्णिम MADHYAPARDESH CHATTISGARH के खास बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। देश और दुनिया की अहम खबरों के लिए बने रहिए Anb News के साथ। नमस्कार।